Hi everyone, welcome to UPSCpedia by Anujindal.in तो दो questions repetitively मेरे पास बहुत बार आते हैं The first one is Sir, पढ़ तो सब कुछ लिया लेकिन याद कुछ नहीं है Sir, पढ़ तो सब कुछ लिया लेकिन याद कुछ नहीं है And the second one is Sir, क्या इन पॉइंट्स को मैं इस आंसर में लिख सकता हूँ मतलब क्या ये वाले पॉइंट्स मैं इस आंसर में मेंशन कर सकता हूँ तो इनी दोनों question के answer मैं आज के session में आपको देने वाला हूँ So, let's begin Myself, Arneet Singh, your mentor for UPSC Commerce and Management Officer So, first question है हमारा कि Sir, पढ़ तो सब कुछ लिया लेकिन याद कुछ ने तो problem क्या है कि हम remember नहीं कर बारे अपनी studies को, concepts को Right? तो इसका एक बहुत ही simple solution Might भी हम सबको पता है, बट हम implement नहीं करते That is revision Right? That is revision अब जो revision भी करनी है, वो भी हमें smart revision करनी है Smart revision का मेरा मतलब time-based revision Time-based revision का मेरा मतलब क्या हो गया? कि for example, कोई topic आपने आज पढ़ तो आपको revision कैसे करने चाहिए? कि भाई, within week तो एक बार उसकी revision जरूर हो जाए मतलब जो हमारी first revision हो, वो at least within week हो जाए Right? अब जो second revision है, वो depend करेगा कि भाई, वो topic कितना difficult है या easy है For example, जादा difficult है, तो 14 days में कर ली या फिर अगर जादा easy है, तो after month कर ली तो जब हम किसी भी topic के, किसी भी concept के, किसी भी chapter की multiple revisions करेंगे, उससे होगा क्या, जो भी हमने पढ़ा है जो भी हमने समझा है, वो हमें याद होना शुरू हो जाएगा तो generally प्राब्लम students करते हैं, वो करते क्या हैं? भाई, subject to subject cover करने से लिया आथे कि हाभा ये subject भी होगा, ये subject भी होगा, ये subject भी होगा topic वो syllabus को ख Autumn को खतम करने क्योशिश करते है बट हमें syllabus को खतम नहीं करना syllabus को साथ-साथ याद भी रखना है तो याद रखें कि कमे से ले बस खतम नहीं करना साथ-साथ उसे remember भी रखना है तो उसके लिए हमें time-based revision जरूर करनी है ठीक है अब इसमें मैं अपनी डो techniques जो personally बहुत follow करता था वो क्या करता था कि let's suppose कोई date मेरे को याद नहीं हो दी तो मैं क्या करता था कि उस date को अपने hands में लिख लेता था और जब भी मैं अपना hand देखता था और बाइचांस में मेरे सामने आ दी थी थी तो मैं उसे mind में recall कर लेता था जिससे होता क्या था कि एक दिन में 5-10 times मैंने उस topic को देख लिया तो मों मेरे mind में save हो जाती थी ठीक तो ये एक आप apply कर सकते हो और दूसरी चीज़ जो मैंने बहुत बार apply किया और मेरे लिए थी वो बहुत बार work करी है that is for example कोई points है जो कोई concept है तो मिरे को याद नहीं हो रहा तो मान लो मैं क्या करता था उसे morning में एक बार mind में पढ़ लिया मैंने मतब एक बार copy उठाई उसे पढ़ लिया और वो रियाद कर लिया कि मैं इन 5 points को बार बार revise करूँगा तो पॉर example अगर मैं नहाने जा रहा हूँ यह brush कर रहा हूँ तो मैंने mind में brush करते करते यह नहते नहते उन points को recall कर लिया फिर मैं smoothie drive करते हुए let's suppose office सक आ रहा हूँ यह कही travel कर रहा हूँ फिर mind में मैंने उसे एक बार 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 रिया रिकॉल कर लिया कि वो मेरे को topic याद हो जाता हूँ इवन इतना deep में तले आगया था मैं कि अगर जब मैं हम सो रहे हैं तो सोने से पहले होता है कि कुछ time हम लेटते हैं लेकिन हमारा mind work कर रहा हूँ हम properly sleep पे नहीं होते तो उस time भी मैं अपने answers revise कर रहा हूँ topic revise कर रहा हूँ तो यह भी ठीक है तो revision तो हमें करनी ही पड़ेगी समझ आगया चले अब next question का answer next है हमारे पास कि क्या यह point हमें इन answers में mention करने चाहिए तो generally क्या होता है कि जब हम answer writing session से induct करते हैं तो students के doubt आते हैं जिसमें मैं होता क्या था answer writing session में मैं question देते था था students अपने answers लिखते थे और YouTube पे हमने answer writing session करे थे उसकी बात कर रहा हूँ तो answers लिखते थे तो at end of the day at 6 pm हम करते क्या थे मैं YouTube पे answer discuss करता था अब होता क्या था कभी के बार बच्चों के points अलंग होते थे तो वह generally एक डाउट कुछते थे सर हम इन points को भी add कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं यह generally जब students answer writing कर रहे होते हैं तो उनका डाउट आता है क्या यहले points इस question में add कर सकते हैं नहीं कर सकते तो इसका answer क्या जहां से सुनना हर एक question अपना answer क्या question पता है कि उसे answer में क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए तो हमारा टास्क क्या होना चाहिए कि हम देखें कि क्या question मांग रहा है क्या उसे चाहिए तो हमें question को evaluate करना आना चाहिए तो एक example, तीन-चरr questions के example से रखें उसके थूरू मैं explain करता हूँ कि questions में आप कैसे पता गर सब्सक्राइब question को क्या चाहिए देखो for example मैंने एक किया क्या है देखो it's applicable for both commerce and management but मैंने अभी questions उठाया है जो हमारा recent 2022 का paper हुआ है जो 2022 का UPSC का commerce optional का paper उदर से questions उठाया है for an example only but अगर आपके paper में चाहिए वो जो परजी paper हो उस पे आप यह apply कर सकते है टेखनीक ठीक देखो question क्या आया था discuss the role of commercial banks in the economic development of a country तो यह question 8B है हम सबको पज़ा paper 1 में से आया है जो कि हमारा financial market and institutions का है अगर आप commerce के student हो तो राइट अब question कह गया रहा है कि भाई topic को discuss करो एक brief discussion करनी है हमें मावे और जब discussion कर रहे हैं तो fall to be discussion नहीं करनी है जो discussion करनी है वो हमें based on facts करनी है और example हमारे question में क्या बोला गया है role of commercial bank बताओ in economic development तो मैं बताऊँगा कि हाँ कैसे commercial bank help करते है economic development में मैं facts दे सकता हूँ कि हाँ यह सारे indicators हैं यह सारी reports हैं जिससे वह बचल रहा है कि अगर banking commercial banks increase हो रहे हैं तो let's suppose saving increase हो रही है यह development हो रही है growth हो रही है ज्यादा loans हो रहे हैं तो यह सारे indicators हमें mention करने है facts mention करने हैं अपने answer हों राइट अब अगर discuss लिखा है तो हाँ माइट भी इस topic पर work ना करें बट हम उसके pros और cons अद्वांटेजिस और disadvantages भी discuss कर सकते हैं ठीक है समझ आ गया तो question खुट define करता है अब मैं बाकी questions पढ़ो हुआ न तो आपको समझ आएगा अच्छा ठीक है अगर यह वाला point हो तो ऐसे आंसर दिखने हैं for example एक और दो चार एक्जांपल चौर ले लेते हैं for example देखो question number 2a है हमारे paper का the choice between centralization and decentralization cannot be made in isolation none none is good or bad critically evaluate this statement तो question क्या मांग रहा है evaluate करो उसे statement को evaluate करो तो जब हम evaluation की बात करते हैं student generally लिए गलती क्या करते हैं वो अपने personal opinions देने शुरू कर देते हैं but evaluation में हमें अपने personal opinions बिल्कुल भी नहीं देने होते हमें करना क्या होता है हमें assessment करना होता है terms का for example इस question में भात कर लूँ तो हमें बताना है कि भाई यह जो centralization है और जो decentralization है वो किन-किन situation में advantages है कि कौन से situation में centralization लगाना बेनिफीशियल है कौन से में decentralization लगाना क्या-क्या किस-किस situation में क्या-क्या उनके disadvantages है अगर हम centralization की में decentralization लगांगे ठीक है समय आ गया चले एक दो questions और यह एक question और आ गया let's suppose collective bargaining in India has not been very successful comment discuss the suggestions to be made to make the functioning of collective bargaining effective तो एच्छा यह दो पार्ट है question के first part और second part अगर आपने बागी मेरी remaining videos भी देखियोंगी तो मैं समझाता हूं अगर question के दो पार्ट हैं तो हमें दोनों पार्ट को importance equal देनी है या फिर question जितनी demand कर रहा है importance उतनी importance देनी है तो अगर हमारे दो पार्ट है तो हमें दोनों पार्ट को equal importance देनी है अच्छा अभी मैं distance वाले की बात नहीं कर रहा हूं कि अपने personal opinions दे सकते हो मैं generally की बात कर रहा हूं फिर बोलूंगा question का जो overall perspective है वो define करेगा कि आपको answer कैसे करने है ठीक है तो जहां उन्हों ने बोला comment तो हम बहाँ पर अपने personal opinions दे सकते हैं या फिर जो भी हमारा perspective है subjective related वो दे सकते हैं बट एक point याद रख लेना अपने फालतू के अपने फालतू के opinions नहीं देने अगर जो आप आपको opinion बना है on the based of facts reports वो ही mention करने है मतलब आपको proper evidence देना है proper data देना है कि हाप भई हमारे opinions ये क्यों बने समझ आ गई चले आगे अब इसमें एक point और याद रखना है अपने opinions देते हुए मैं random general questions की बात कर रहा हूँ अपने opinion देते वक्त extreme views में बिलकुल नहीं जाना कट डरवाद दिलकुल नहीं बना है भाई नहीं भाई collective bargaining तो बिलकुल वेगार एंडिया में ऐसा होने जाए ऐसा कुछ भी हमने नहीं लिखना generally applicable on all questions किसी भी जब हम अपने personal views दे रहे हैं opinions दे रहे हैं तो हमें normal रखने अपने views को किसी एक साइट बहुत ज्यादा बेंड नहीं कर देना है ठीक है extreme views बिलकुल भी नहीं लिखने फिर हमारे पास एक और example question number 5 भी है briefly explain any five risks faced by the financial institution in India paper 1 से question था जो पहले वले पेपर 2 से थे वो अगर आप डूबने बैठो तो यह paper 1 से है इसमें जो term use हो रहा है question क्या कह रहा है sorry briefly explain जब explain हो तो हमें क्या करना होता है question में details mention करनी होती है और try करना होता है कि हम answer कर पाए what how and why जिसाब इस question में बात करूँ तो जो five risks है जो financial institutions को है ठीक है वो हमें explain करने क्या है five risks और वो कैसे impact करते हैं हमारी financial institutions को समय आ गया एक last question और देख लेते हैं यह है distinguished transfer and promotion as demotion and state the purpose of resorting to transfer तो यह तो simple question है कि भाई उनने पहले ही distinguish मांगा है मतलब difference मांगाना है तो हमें difference बताना है transfer and promotion and demotion के बीच में अब जब हम difference लिखते है तो difference हम lines में भी लिख सकते है statements में भी लिख सकते है और better क्या है अगर हम कई table create कर सकते है तो table create कर रहे है table में और advantages हो जाएगा advantages क्या हो जाएगा हमें करना ही चाहिए कि एक third column all बनाना चाहिए basis का students बहुत बार miss कर देते हैं कि किस basis पे आप differentiate कर रहे हो यह show करेगा कि हाँ अगर कितना आपको subject का वो है होता कि students generally क्या करते है mix कर देते है भाई एक जगह तो define कर दिया फिर दूसरी जगह कुछ और लिख रहा है इना पे advantages लिख रहा है इना डिसटेवांटेजिस लिख रहा है वो गलती नहीं करनी एक ही basis पे हमें दोनों को compare करना है वो ही होता है कि हम उन दोनों के बीच में compare कर पा रहे है उनके बीच में differentiate कर पा रहे है राइट ठीक है तो कौन से statements क्या उस answer में fit होंगी नहीं होंगी हमें question को evaluate करके decode करके समझ आएगा अब sir ये habit हमें कैसे आएगी देखो जितनी answer writing की practice हम करेंगे उतना ही ज़्यादा हम improve होंगे उतना ही ज़्यादा हमें समझ आएगा कि answer को कैसे लिखना है तो हमारा task क्या है ज़्यादा से ज़्यादा answer writing की practice करना I know initial basis में आपके answer अलग जा रहे होंगे गलग जा रहे होंगे आपका sort का मारा होगा है अगर आप check करवा रहे है evaluate करवा रहे हो तो लेकिन जितनी ज़्यादा practice करोगे तब ही आपका answer improve होगा ठीक तो that's all for today bye bye take care see you soon आप इफ वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर देना और share कर लेना अपने friends के साथ bye bye